8.1.3 सम्वेदी अंग और तंत्रिकाएं सेंस ओर्गन और नवस हम कई प्रकार की बाह और आंतरिक सम्वेदनाओं को महसूस कर पाते हैं जैसे ताप, ध्वनी, स्वाद, प्रकाश, दाप, गंध, आदी हमारे शरीर में इन सम्वेदनाओं के लिए कौन-कौन से अंग है हमारे सम्वेदी अंग जैसे तवचा, कान, नाक, आखे, जीव, आदी के अलावा भी शरीर के अंदर की मान स्पेशियों में सम्वेदनाओं ग्रहन करने की चमता होती है हमारी त्वचा में ही ठंडा, गर्म, स्पर्श, दबाव, दर्द जैसी तरह तरह की समेदनाओं को अनुभाव करने की चमता है हमारे सभी समेदी अंगों में विशेश प्रकार की समेदी कोशिकाएं होती है यह समेधी कोशिकाएं या तो तंत्रिका कोशिकाएं हैं या तंत्रिका कोशिकाओं के एक्सोन के अंतिम छोर इन कोशिकाओं के एक्सोन का या तो अन्य तंत्रिका कोशिकाओं के डेंडरोइट से या सीधे मेरुरजू या मस्तिश्क की तंत्रिकाओं से साइनेप्स इस्थापित होता है उधारन के लिए हमारी आखों के परदे पर प्रकाश समेदी तंत्रिकाओं कोशिकाओं है इनका अन्य तंत्रिका कोशिकाओं के डेंडरोइट से साइनेप्स होता है जिनके एक्जोन का गुछा मस्तिश्क तक पहुँचता है चित्र में देखें हमारे नाक में गंध के प्रती समेदी सनचनाई मस्तिश्क से चलने वाली तंत्रिका कोशिकाओं के एक्जोन के Arntiny छोर है इन सभी व्यवस्थाओं के चलते हमारे शरीर के समेदनाई तबी होता है जब हम भोजन की गंध को भी महसूस कर पाते हैं। क्रिया कलाप दो, आप थोड़ी सी सौफ खाईए, आप मूध होकर अपनी नागपन करके फिर से सौफ खाईए। क्या दोनों स्थितियों में स्वाद एक जैसा है। यदि अंतर है तो ऐसा क्यों हुआ होगा।